हेलो एवरीवन, आज एक बात बतावे, आज जो शर्मा जी ना अपना घर के बाजू में, वो आज जा रहे थे कहीं मतलब ऐसे ही टहलने, तो पता है स्लिप करके एकदम ज़मीन के नीचे गिर गए और ऐसा गिरे कि लगता पूरा मुंह एकदम पूरा एकदम बर्बाद, पूरा कीचड़ से एकदम सना गया।
सादिक भाई। हाँ क्या हुआ भाई? अच्छा।
इतना हंसी आया, इतना हंसी आया, क्या बतावे। अच्छा, इसमें हंसने की क्या बात है? तुम बहुत हंसते हो यार, तुम बहुत हंसते हो, इतना नहीं हंसना चाहिए। इसमें हंसने की क्या बात है? गिर गए तो बेचारा गिर गए, बूढ़ा शरीर था, तुमको उठाना चाहिए था, हेल्प करना चाहिए, दूसरों को मदद करना चाहिए था। और तुम यहाँ आके हमें बता रहे हो कि सादिक भाई वो गिर गया, शर्मा जी गिर गए, तो इसमें कोई बात है हंसने का? इसमें कोई बात नहीं हंसने का, इसमें हंसने की बात है ही नहीं। जा भाई, मदद करो, मदद करने सीखो, मदद करने से आपका यानी तरक्की में इजाफा होगा, समझे भाई? हंसना नहीं चाहिए, इसमें हंसने की कोई बात नहीं है। तुम बहुत हंसते हो, समझे? रुकिए भाई रुकिए, ये क्लिप देख करके आप सोचे होंगे कि अचानक चेंज कैसे हो गया। अभी तो दो आदमी बातचीत कर रहे थे, टॉकिंग कर रहे थे, यानी बातचीत कुछ ऐसा मसला पे, शर्मा जी गिर गए उस पे यानी बहस चल रही थी कि क्यों हंसते हो। तो नहीं भाई, ये जो चैनल बनाए हुए, ये जो आप देख रहे हैं, ये एक्चुअली एडवांस लेवल का Structure से यानी सेंटेंस बताने वाले हैं, ना कि कोई क्लिप ड्रामा या कोई चुटकुला या कॉमेडी नहीं करने वाले थे। बट एक क्लिप था जो कि हम लोग डेली लाइफ में सुनते हैं और ये सब सेंटेंस बोलते हैं। इसमें क्या है, रोने की क्या बात है, इसमें हंसने की क्या बात है, इसमें कहने की क्या बात है, इस तरह का सेंटेंस बोलते हैं और सुनते हैं। और भी एक सेंटेंस बोलते हैं, यार तुम बहुत हंसते हो, वह बहुत रोता है, इस तरह का सेंटेंस हम बोलते हैं। इसी तरह इसलिए हम ये क्लिप चला करके दिखाए हैं कि हमारा डेली लाइफ में ये सब सेंटेंस बोलते हैं और सुनते हैं। तो आज इस वीडियो में यानी इसी चीज़ को सिखाने वाले हैं, एडवांस लेवल का Structure लेकर आए हैं जो कि बहुत ही मज़ेदार बनने वाला। आप ये सब सेंटेंस अगर जान जाइएगा, आप अगर english सीखना चाहते हैं तो ये सब सेंटेंस को आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, मस्ट है। अगर ये सब सेंटेंस आप नहीं जानिएगा तो आप english में कैसे बता सकते हैं कि यार तुम बहुत हंसते हो, यानी जोक्स वगैरह में या कॉमेडी अगर हो गया तो उस समय उसको डांटना हो या उसको कहना अरे यार इसमें क्या बात है, यानी रोने की क्या बात है, तुम बहुत रोते हो या, या तुम बहुत हंसते हो या तुम बहुत मजाक उड़ाते हो। इस तरह का सेंटेंस आपको english में बोलना पड़ जाए तो आज, आज उस यानी आप उस समय आप यानी कंफ्यूजन में होंगे कि आपका यानी ये सेंटेंस कैसे बोलेंगे। तो आज इसका हल लेकर आए हैं, इसका सोल्यूशन लेकर आए हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड तक देखने पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर नया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन बिल्कुल आपको वक्त पे मिल जाए।
चलिए गाइज शुरू करते हैं आज का सेशन। आप ये बोर्ड देखकर बोलेंगे कि ये अचानक बोर्ड टूटा फूटा कहाँ से आ गया, तो भाई सही बोल रहे हैं, ये टूटा फूटा ही है, ये मतलब बहुत पुराना बोर्ड है और इसी को रिपेयर करके हम ऑनलाइन पढ़ाने के लिए, टीचिंग करने के लिए, दूसरों को यानी अपने एजुकेशन को, अपने नॉलेज को बांटने के लिए ही हम स्पेशली बनाए हैं। आप बोलेंगे ये टूटा फूटा एक गरीब, हाँ सही बोल रहे हैं, गरीब का ही है बोर्ड, जो कि मेरा एक यानी पैशन है, मुझे पढ़ाना पैशन है और आपको पढ़ना अगर पैशन बन जाए तो आप हर एक चीज़ को कर सकते हैं, डेफिनेटली आप कर सकते हैं। तो आप गरीबों का मजाक ना उड़ाए, अपना बढ़ने की कोशिश करें। अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और सपोर्ट करें इस बोर्ड के ज़रिए से, ये भाई को देखकर यानी इसमें जज्बा आए और अच्छे से अच्छे एक्स्ट्रा यानी बताने की कोशिश करें। तो चलिए बगैर देर का शुरू करते हैं। पहला सेंटेंस है तुम हंसते बहुत हो और दूसरा है वह रोता बहुत है। और इसमें देखें, इसमें हंसने की क्या बात है या इसमें रोने की क्या बात है। हम दो दो सेंटेंस लिए हैं, आप और भी एक्स्ट्रा बना सकते हैं अपने यानी प्रैक्टिस में लाकर, बट हम यहाँ पर दो ही सेंटेंस लेकर के यानी बता देते हैं कि किस तरह से बना जाए। तो पहले हम Structure बताते हैं। तो Structure है पहला सब्जेक्ट, पहले आप सब्जेक्ट लगाएं, उसके बाद वर्ब का पहला फॉर्म या पांचवा फॉर्म, तो पहला या पांचवा तो पता होगा, और उसके बाद ऑल आउट लगा दें, मतलब बहुत का मतलब ऑल आउट होता है, ए लॉट भी पढ़ सकते हैं बट ऑल आउट अच्छा लगता है पढ़ने में स्पीकिंग के दौरान। तो यहाँ पर देखिए subject plus V one plus V five और प्लस ऑल लोट लगाएंगे, बस आपका सेंटेंस पूरा हो जाएगा। अब देखें कैसे हम बनाते हैं इस Structure के जरिए से। अब यहाँ पर है वी फाइव और we one, तो we one यानी पहला फॉर्म होता है और वर्ब का पांचवा फॉर्म जिसमें एस या एस लग जाए वो यानी पांचवा फॉर्म होता है, तो वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर सेंटेंस क्या है यानी सब्जेक्ट क्या है, यू है, तो तुम यानी तो यू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखें हंसते बहुत है, तो हंसना वर्ब है, तो यहाँ पर लाफ लगाएंगे। अब लाफ में एस लगाएंगे यानी पांचवा फॉर्म लगाएंगे या चौथा यानी पहला फॉर्म लगाएंगे, तो आपका कंफ्यूजन दूर कर देते हैं। अगर ही रहेगा या शी रहेगा या ईट या कोई सिंगुलर नेम हो, सिंगुलर नेम तो पते होगा, आप पढ़ते होंगे बेसिक में, singular, singular person is the one person और थिंग, यानी जिसमें एक चीज या यानी वस्तु का बोध हो उसमें हम सिंगुलर बोलते हैं। तो देखिए सिंगुलर तो पता हो गया। अब यहाँ पर यू, अगर you we दे ये सब रहता है <coughs> दे या कोई आई रहा, तो ये सब में आपका वर्ब का पहला फॉर्म लगाएंगे। तो जैसे कि यू है तो यू में वर्ब का पहला फॉर्म लगा चुके हैं और उसके बाद अलॉट लगा दें, बस। You laugh a lot, you weep a lot, she weeps a lot, बस हो गया। अब यहाँ पर देखिए वो रोता बहुत है या रोती बहुत है, जो भी लगा सकते हैं आप लगा सकते हैं। तो ही, अब यहाँ पर देखिए वर्ब का पांचवा फॉर्म लगाएंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ही आ गया। तो आप अगर ये सब नहीं जानते हैं तो आप मेरा वीडियो में जाकर चेक करें, सेंटेंस बनाने के लिए भी बताया गया है, टेंस बताने के लिए भी बताया गया है। आप जाकर के मेरा वीडियो का चैनल चेक करें और उसमें से जो अच्छा लगे पसंद है उसे पहले देख ले। तो पहले देखें ही वीप्स, उसके बाद अलॉट लगा देंगे, बस हो गया कंप्लीट। चलिए नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट वाला है इसमें हंसने की क्या बात है, इसमें रोने की क्या बात है, ये सब सेंटेंस बोलते हैं अक्सर बार हम बोलते हैं इसमें अरे यार रोने की क्या बात है। तो चलिए बताते हैं इसका Structure बनाने। ये तो हो गया आपका, आप अपना प्रैक्टिस में लाए और सीखे और ज़्यादा से ज़्यादा। अब इसका Structure है एकदम सिंपल से, व्हाट्स लगा देंगे, उसके बाद there to, अब प्लस वर्ब का पहला फॉर्म और प्लस अबाउट लगा देंगे, बस ये भी आपका सेंटेंस मुकम्मल हो जाएगा। देखिए कैसे बनाना। अब इसमें बोलेंगे इसमें हंसने की क्या बात है, इसमें इसमें का मीनिंग क्या लिखेंगे, क्या का मीनिंग कैसे लिखेंगे, पहले क्या सा लिखेंगे, तो उतना यानी झीक झाक में न जाए, पहले ये Structure याद कर ले, उसके बाद आपका बन जाएगा। तो इसमें रोने की या हंसने की क्या बात है, तो व्हाट्स लगाएंगे, अपस्ट्रोफ डाल के व्हाट्स there, उसके बाद टू लगा दे, वर्ब का पहला फॉर्म। यहाँ पर वर्ब क्या है, तो इसमें देखो काम क्या हो रहा, हंसना हो रहा, तो लाफ हो गया, लाफ, उसके बाद क्या अबाउट, बस हो गया, ये भी आपका मुकम्मल हो गया। आपने नीचे का एक सेंटेंस और देखते थे, इसमें रोने की क्या बात है, तो व्हाट्स there to, उसके बाद देखिए रोना है तो वीप, उसके बाद अबाउट लगा दे। लास्ट में आप, आप अबाउट लगा दे, उससे, उससे पहले बस आपको ये याद रखना है और लास्ट में अबाउट लगाना। ये भी आपका सेंटेंस कंप्लीट हो चुका। आप चाहे तो यानी इसमें से और भी दो दो चार चार पाँच पाँच छः छः जितना आप हो सके बनाएं और सीखें, प्रैक्टिस में भी लाएं। आ-, आप अगर english सीखना चाहते हैं और अपने आप को मजबूत स्ट्रांग करना चाहते हैं तो ये सब सेंटेंस को बहुत जानना ज़रूरी है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ एक भाई के लिए एक लाइक करें और सपोर्ट करें। ये यानी एजुकेशनल चैनल है और एडवांस का यानी बहुत सारा वीडियोस हम लाते रहेंगे और लाते रहते भी हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन और एक नए चैप्टर और एक नए Advance Structure के यानी ले करके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए और दूसरों की मदद करते रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।